तो यहाँ जो एध है, वो कर्ता के रूप में विवक्षित है और उदक जो है कर्म है तो एध कर्तृक उदक कर्मक परिष्करण, ये अर्थ यहाँ पर ये करते हैं। और इस तरह से एध उदक के गुणों को धारण करता है, यह है, ये अर्थ इन्होंने माना है। इसी को तत्वबोधनीकार ने और अन्य आचार्यों ने इसको स्वीकार किया है। किंतु बलो बाल मनोरमाकार ने दूसरे अर्थ को माना तो ये दोनों में एक भेद है। वह भेद हमें बतलाना था, जिसका हमने उल्लेख आपके सामने किया। शेष जो स्थिति है, वो उसी रूप में है। षष्ठी विभक्ति का पूरा विचार वो आपके सामने उपस्थित हुआ है। अब हम यहाँ जो विचार करने जा रहे हैं, वो सप्तमी विभक्ति का विचार है। तो सप्तमी विभक्ति के विचार में जो सर्वप्रथम उपस्थित सूत्र आपके सामने है, और वो है आधारोधिकरणम। आधार की अधिकरण संज्ञा होती है। तो आधार की अधिकरण संज्ञा कैसे होगी? उसके लिए इन्होंने वृत्ति में लिखा, कर्तृकर्म द्वारा तन्निष्ठ क्रिया आधार कारकम अधिकरण संज्ञा स्यात्। कर्ता और कर्म के द्वारा तन्निष्ठ जो क्रिया का अधिकार, माने कर्तनिष्ठ कर्मनिष्ठ जो क्रिया का आधार, उस कारक की अधिकरण संज्ञा होती है। अब यहाँ एक प्रश्न उठता है कि यहाँ पर कर्ता और कर्म के माध्यम से क्रिया का आधार जो बने, ऐसे कारक की अधिकरण संज्ञा होती है। तो ऐसी स्थिति में ये जो आपका अधिकरण है, ये कैसे कारक बनेगा? क्यों? क्योंकि यहाँ साक्षात क्रियाजनकत्व तो नहीं बनेगा। जैसे यहाँ पर देवदत्ता ग्रामम गच्छति, यहाँ पर कर्तृत्वेन क्रिया की जनकता बनती है।
ग्रामं गच्छति में ग्राम उद्देश्यत्वेन होता है, ग्राम उद्देश्य गच्छति। यानेन गच्छति में यान जो है वो स्वव्यापार से गमन क्रिया का शीघ्रतया संपादक होता है, करण होता है। तो उसको वो भी साक्षात अपने व्यापार स्वव्यापारतया वो अन्वित होता है। संप्रदाय भी तत्तद्धात विशेष की विषय वहाँ कर्म द्वारा उद्देश्य बनता है। कर्म से संबद्ध होकर के और साक्षात क्रिया का संपादक बनता है, क्योंकि बिना संप्रदान के दानक क्रिया संपादित नहीं हो सकती है। इसी प्रकार अपादान भी है, वो वहाँ पर जो है उस क्रिया का संपादक बनता है, जैसे देवदत्ता प्रयागात काशी गच्छति में। प्रयाग से जब तक पार्थक्य नहीं होगा, तब तक काशी गमन संभव नहीं होगा। फलतः वहाँ पर भी साक्षात क्रिया संपादकत्व, क्रियाजनकता बनती है। किंतु आधार जो है, वो साक्षात क्रिया का जनक नहीं बन रहा है। तो यहाँ ये कैसे बनेगा? तो ऐसी अवस्था में कहा गया कि यद्यपि साक्षात क्रिया का आधार नहीं बनता है, किंतु आधार बिना कर्ता और कर्म के आधार संभव भी नहीं है। इस कारण से नान्तरीयकतया कर्तृकर्म द्वारा ही साक्षात क्रियाजनकता मानी जाएगी। नान्तरीय का तात्पर्य क्या होता है? येन बिना यत अनुपन्नम तत्तस्य नान्तरीयकम। येन बिना कर्तृकर्म संबंधम बिना, कर्तृकर्म द्वारा तत्र आश्रयम बिना। आधार अधिकरणम अनुपपन्नम। अतः अधिकरण संज्ञायाः विषये कर्तृकर्म व्यवधानम या कर्तृकर्म द्वारा आधार विधानम तत्र यः आधारः कारकरूपः तस्य अधिकरण संज्ञा भवति। तो इसलिए कर्तृ और कर्म तनिष्ठ क्रिया का जो आधार बनते हैं, वो कारक उसकी अधिकरण संज्ञा जो होती है, अर्थ किया गया। तो कर्तृकर्म द्वारा का जो स्वरूप बनता है, यह नान्तरीयकतया बनता है। तो अगर इस तरह से मानेंगे तो फिर ब्राह्मण से पुत्र काशीम गच्छति। इसमें ब्राह्मण भी पुत्र द्वारा क्रिया से, गमन क्रिया से संबद्ध होता है तो उसको भी कारक मानना पड़ेगा। तो कहा नहीं मानना पड़ेगा। पुत्र काशीम गच्छति से भी कार्य चल सकता है। तो जब वहाँ पुत्र कर्तृक काशी गमन क्रिया संभव है, कोई बाधक नहीं है तो नान्तरिकत्व जो है वो ब्राह्मण का समाप्त हो जाता है। किंतु यहाँ समाप्त नहीं होगा। देवदत्ता तिष्ठति, पुत्र तिष्ठति, ये वहाँ पर आधार की आधार की विवक्षा होती वहाँ। पुस्तकम स्थापयति तो कत कुत्र सब कस्मिन स्थाने स्थापयति, कस्मिन स्थाने का वहाँ पर होता, पीठे स्थापयति। तो कर्ता और कर्म क्या के द्वारा जो आधार है, ऐसे कारक की ही अधिकरण संज्ञा बनेगी, तदभिन्न की संभव नहीं है। इसलिए कर्तृकर्म द्वारा ये जो कहा गया, नान्तरीयता कहा गया, वो उसकी अधिकरण संज्ञा होती है। अधिकरण के रूप में जिसकी चर्चा हम लोग किए थे तृतीय विभक्ति में तमग्रहण की गंगायाम घोषा में, कि यहाँ पर जो चर्चा हुई थी कि जो जितने भी संज्ञाएँ हैं, उनको हम कारक में सभी संज्ञाओं को हम जो है उनको महासंग महती संज्ञा होने के बावजूद भी इन संज्ञाओं को हम अन्वर्थक नहीं मान सकते हैं। जैसे बतलाया गया है कि अधिकरण संज्ञा में यहाँ दोष पड़ता है। ए तदर्थ सामान्य रूप से आधार ग्रहण किया जाता है। जो भी आधार है, वो सामान्य आधार अर्थात विशिष्ट आधार भी हो सकता है और गौड़ आधार भी हो सकता है। तो मुख्य आधार और गौड़ आधार में अंतर क्या है? कि मुख्य आधार जो सर्वावय व्याप्त आधार है, वो मुख्य आधार है। जैसे तिलेशु तैलम, दध्नि सर्पी तो इत्यादि इस तरह के जो आधार हैं, जो अपने संपूर्ण अवयव को व्याप्त करके और वो उपस्थित होते हैं। तो ऐसे आधार जो हैं वो सर्वावय व्याप्त आधार है।
दूसरे जो है एकदेशी आधार है, जैसे कटे आस्ते तो संपूर्ण कट को व्याप्त करके कोई व्यक्ति उसमें बैठ नहीं सकता है। आसने तिष्ठति तो आसने के आसन के किसी एक भाग विशेष में या अधिका, अधिक भाग विशेष में, परंतु संपूर्ण अवयव व्याप्त आधार नहीं बनेगा। तो इस तरह के जो आधार हैं, वो गौड़ आधार कहलाएँगे। और आधार का भी स्वरूप है, जो संपूर्ण अपने जो आश्रय है उसको व्याप्त करके जो आधेय रहे तो ऐसा जो उस आधेय का आधार है, उसको हम अभिव्यापक आधार कहेंगे। और जो अपने आश्रय को के किसी एक भाग को या कुछ अधिक भाग को व्याप्त करके स्थित हो, उसको हम औपश्लेषिक आधार कहते हैं। उप समीपे श्लेष संबंध उपश्लेष तत्र भव उपश्लेषिका। तो उपश्लेषिक, जैसे कटे आस्ते, या उपश्लेषिक आधार है। दूसरे विषयता संबंध से जो आधार बने, ऐसा कौन बनता है? तादृश क्रिया विशेष, जैसे मोक्ष है। तो क्रिया, इच्छा, ये विषयता संबंध से तत्त विषय में जैसे मोक्षे इच्छास्ति। तो ये मोक्ष जो है, वो विषयता संबंध, मोक्ष में विषयता संबंध से इच्छा है, मोक्ष विषयणी इच्छा। तो ज्ञान है, प्रयत्न है, इच्छा है, ज्ञान, इच्छा, प्रयत्न। ये विषयता संबंध से अपने विषय में रहते हैं और समवाय संबंध से आत्मा में रहते हैं। तो समवाय संबंध से आत्मा में जो रहेंगे तो आत्मा में इच्छा जो है वो विषयता संबंध से न होकर के वहाँ पर समवाय संबंध से। किंतु यहाँ जो मुख्य रूप से जो संबंध ग्रहण हो रहा है, ये व्यवहार विषय में प्राप्त जो विषय हैं उनसे, उन्हें विषयता संबंध से हो गए। जैसे मोक्ष इच्छा ये उदाहरण अभी आपके सामने आए, उपस्थित होगा। तो इस तरह से ये तीन आधार हमारे सामने उपस्थित होते हैं और कोई भी आधार बिना कर्ता के अथवा कर्म के वह संपन्न नहीं होता है। इसलिए सब कुछ विचार करके कर्तृकर्म द्वारा तनिष्ठ क्रिया आधार कारकम अधिकरण संज्ञा स्यात्, ये इसका अर्थ बताया गया। और इसके अनंतर जो है आपका सर्वप्रथम कारक षष्ठी, ओ, कारक कारक विभक्ति, अधिकरण विभक्ति में कारक विभक्ति का स्वरूप सप्तमी अधिकरणे अधिकरणे सप्तमी स्यात्। प्रश्न यह होता है कि जब अनभिहिते का अधिकार है, इनको लिखना चाहिए था, जैसे कर्मणि द्वितीया में लिखा उन्होंने, अनुक्ते कर, कर्मणि द्वितीया स्यात्। इसी प्रकार तृतीय व्यक्ति के लिए भी लिखा कर्तिकरणे और तृतीय अनुक्ते कर्तरिकरणे चा तृतीया स्यात्। तो इन दो जगह तो इन्होंने अनुक्त अनुक्त लिखा, अन्यत्र कहीं भी अनुक्त शब्द का उल्लेख जो है भट्टोजी दीक्षित ने किया नहीं। संप्रदाने चतुर्थी या चतुर्थी संप्रदाने का वहां पर भी अनुक्त शब्द का उल्लेख नहीं है, सीधे केवल इतने लिख दिया उन्होंने, चतुर्थी संप्रदाने स्यात्, संप्रदाने चतुर्थी, संप्रदाने चतुर्थी स्यात्, इतना खाली लेकर के और उसको वहीं छोड़ दिया उन्होंने। इसी तरह से पंचमी में भी अपादाने पंचमी है, तो अपादाने पंचमी का भी जहां उल्लेख वो करते हैं तो सीधे कहते हैं अपादाने पंचमी स्यात्, यही वृत्ति वहां पर उपस्थित होती है। अपादाने पंचमी में तो बल्कि वृत्ति भी नहीं लिखे, सीधे अपादाने पंचमी ग्रामाताया धाव तो अश्वात पतति, परंतु सामान्य रूप से अगर कहेंगे तो अपादाने पंचमी स्यात् उन्होंने स्पष्ट मान करके उसकी वृत्ति अलग नहीं दिया। और सप्तमी में भी सीधे सप्तमी अधिकरणे चा अधिकरणे सप्तमी स्यात् चकारा दूरांतिकार्थेभ्य ये लिखा इन्होंने। तो इसका मुख्य तात्पर्य क्या है, क्यों इन्होंने अनभिहित शब्द का संबंध नहीं किया? वस्तुतः ये कोई बहुत बड़ा प्रश्न नहीं है कि उन्होंने क्यों नहीं किया। चतुर्थी संप्रदाने में तो सूत्र चतुर्थी संप्रदान के सूत्र की वृत्ति में तो नहीं लिखा उन्होंने, किंतु बाद में लिखा अनभिहित इत्येव, ऐसा करके उन्होंने इसका संकेत दिया कि नहीं इसमें अनभिहित का अधिकार है, इसलिए अनभिहिते संप्रदान चतुर्थी से ये उल्लेख होगा। पंचमी के विषय में कुछ ऐसा भी उन्होंने नहीं लिखा। इसका मुख्य तात्पर्य यह है कि एक बार अनभिहित अधिकार की चर्चा होकर के जब संपूर्ण बातों का विवरण उन्होंने प्रस्तुत कर दिया, तो उसी के आधार पर सबका एक साथ संकेत हो गया और उसी संकेत के आधार पर सर्वत्र ऐसा समझना चाहिए। प्रकरण के माध्यम से एतदर्थ कहीं भी अनभिहिते का दोबारा उल्लेख नहीं किया उन्होंने, चाहे वो चतुर्थी संप्रदाने हो, चाहे पदाने पंचमी हो, चाहे सप्तम्यधिकरणे च सूत्र को हो। किंतु अर्थ जब आप करेंगे तो वहाँ पर अनभिहित शब्द का उल्लेख करके आपको अर्थ करना पड़ेगा कि अनुक्ते अधिकरणे सप्तमी स्यात् चकारात दूरांतिकार्थेभ्य। और सप्तमी के प्रभेदों के विषय में चर्चा हो गई है। औपश्लेषिक, वैशिक और अभिव्यापक ये तीन आधार हैं। इन तीनों में के उदाहरण भी आपके जैसे कटे आस्ते स्थाल्याम पचत, ये दोनों उदाहरण औपश्लेषिक सप्तमी के हैं। कट भी औपश्लेषिक है, स्थाली का भी है। और वैषयिक का उदाहरण है मोक्षे इच्छास्ति और अभिव्यापक का उदाहरण है सर्वस्मिन आत्मास्ति। तो संपूर्ण संसार के जितने प्राणी हैं, वो सब में आत्मा है। तो इस तरह से इन्होंने इसकी व्याख्या की और साथ में चकारात, दूरार्थक और समीपार्थक शब्दों से भी सप्तमी व्यक्ति का होता है। जैसे वनस्य दूरे अंतिके वा, ये उल्लेख हुआ है। तो जैसे इसका यहाँ जो आपने ये पूरा वाक्य लिखा है तो इस वाक्य में दो विभक्तियाँ आपके सामने उल्लिखित हो रही हैं। एक तो है वनस्य में षष्ठी विभक्ति का स्वरूप और दूसरा है दूरार्थक समीपार्थक शब्दों का स्वरूप। वनस्य दूरे अंतिके वा, ये दो स्वरूप आपके सामने उपस्थित हो रहे हैं। यद्यपि इनकी विषय में पहले भी चर्चा हुई है, किंतु फिर भी यहाँ पर भी चर्चा आवश्यक है, क्योंकि अब धीरे धीरे इन सब चर्चाओं का अवसान हो रहा है, इसलिए इनका कथन भी होना ज़रूरी है। तो उनका सबका उल्लेख होना आवश्यक होता है, क्योंकि एक पहले एक सूत्र आ चुका है, दूरादांतिकार्थेभ्यो द्वितीया च। दूर शब्द और अंतिक शब्द, इनसे द्वितीय व्यक्ति होती है।
और चकारात पंचमी और तृतीय विभक्ति होती है। और इसके पश्चात इस सप्तम अधिकरणे चा सूत्र है, सप्तमी विभक्ति का भी विधान करता है। तो इस तरह से दूरार्थक समीपार्थक शब्दों से इन चार विभक्तियों का उल्लेख होता है, द्वितीया, तृतीया, पंचमी और सप्तमी विभक्ति का। तो इतने विभक्तियों का यहाँ उल्लेख हो रहा है। तो ये द्वितीया, पंच, तृतीया और पंचमी पहले और इस सूत्र से सप्तमी का, कुल मिलाकर के चार विभक्तियों का उल्लेख हो रहा है। और वन शब्द से यहाँ पर षष्ठी विभक्ति का विधान होता है। इस कारण से वनस्य में यहाँ षष्ठी और दूर, दूरार्थक शब्द दूर, समीपार्थक शब्द अंतिक, इनसे इस सूत्र से यहाँ सप्तमी विभक्ति का नियमन हो रहा है। और साथ साथ जो पहला सूत्र जिसकी चर्चा हुई थी दूरांतिकार्थभ्यो द्वितीय च, इस सूत्र से यहाँ पर पंचमी, तृतीया और द्वितीया इन विभक्तियों का सबका उल्लेख हो रहा है। और यहाँ इनके योग में दूरार्थक समीपार्थक शब्दों के योग में यहाँ जो प्रातिपदिक है उससे षष्ठी विभक्ति का नियमन होता है। तो ये इन विभक्तियों का पृथक पृथक जो स्वरूप हमारे सामने उपस्थित होता है, जिनकी हम लोग अभी चर्चा कर रहे हैं। और इसके अनंतर जो विचार हो रहा है, एक चीज और बतलाना है उसके पहले जो पूरी बात है यहाँ पर, वो ये है कि एक यही ऐसा प्रकरण है जिसमें कारक विभक्ति के लिए केवल एक ही सूत्र है, आधारोधिकरणम, अधिकरण संज्ञा करने वाला है और सप्तम अधिकरण का सूत्र है, कोई दूसरा सूत्र नहीं। बाकी जितने भी सूत्र आपके सामने उपस्थित हो रहे हैं वो सब के सब उपपद विभक्ति के बोधक है। तो यहाँ वनस्य दूरे अंतिके व दूरांतिकार्थेभ्यः इति विभक्तित्रेण सह चतस्रः अत्र विभक्तयः फलिताः, इसका उल्लेख हमने कर दिया है। अब वार्तिक है तस्येन विषयस्य कर्मण्युपसंख्यान, ये सूत्र कहता है इन विषयस्य अक्तस्य, अर्थात जिस अक्त प्रत्ययांत से इन प्रत्यय का विधान हो, तादृश इन प्रत्ययांत के योग में जो कर्म है, उसमें सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है। तो इस ढंग से इस वार्तिक को भी हम कारक विभक्ति के अंतर्गत मान सकते हैं। प्रयोग है अधीति व्याकरणम। अधीतम अनेन इस विग्रह में इष्टादिभ्यश्च सूत्र से इन्हीं प्रत्यय होता है और जिसका स्वरूप बनता है अधीति, और उसका कर्म है यहाँ पर व्याकरणम। तो व्याकरण कर्म में यद्यपि यहाँ पर द्वितीय व्यक्ति होनी चाहिए, किंतु उसको बाध करके तक सेन विषय कर्मणि संख्यान इस वार्तिक के द्वारा यहाँ पर सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है, अधीति व्याकरण यह रूप बनता है। अगला वार्तिक है साध्व साधु प्रयोगे च। यह कहता है कि साधु अथवा असाधु शब्द के प्रयोग में जो प्रातिपदिक उससे सप्तमी व्यक्ति का नियमन होता है। जैसे साधु कृष्णो मातरी असाधुर मातुले। तो यहाँ पर साधु शब्द के योग में मातृ शब्द है और असाधु शब्द के योग में मातुल शब्द है। तो इस वार्तिक से वहाँ पर सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है। तो कृष्ण साधु मातरी, असाधु मातुले। में यहाँ पर मातरी में सप्तमी विभक्ति का नियमन से मातरी रूप होता है। मातुल शब्द सप्तमी विभक्ति का नियमन करके मातुल रूप होता है। निमित्तात कर्म योगे। तो निमित्तात कर्म योगे का तात्पर्य यह है कि जहाँ पर निमित्त से कर्म का संबंध हो रहा है तो जिस निमित्त से कर्म का संबंध हो रहा है, उससे यहाँ सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है। निमित्त क्या है? निमित्तम ई फलम। यहाँ फल निमित्त है। और कर्म योग में योग शब्द का अर्थ है। क्या है? तो कहे योग संबंध। योग का मतलब होता है संबंध। किम रूप संबंध होगा? संयोग समवायात्मक। संयोग संबंध और समवाय संबंध। ये दोनों यहाँ पर संबंध शब्द से गृहित होंगे। तीसरा गृहित यहाँ पर नहीं होगा। अब ये संयोग क्या है, समवाय क्या है, इसका थोड़ा सा ज्ञान होना चाहिए। तर्क संग्रह में इनका सबका कथन है, द्रव्य द्रव्यो संयोग संबंध। जहाँ द्रव्य और दूसरा द्रव्य हो, वहाँ संयोग संबंध होगा।
और अवयव अवयवी का, जाति व्यक्ति का और गुण गुणी का, अवयव अवयवी इत्यादि का, इनका सबका समवाय संबंध होता है। समवाय संबंध का मतलब क्या है? समवाय किसको कहते हैं? जब तक इसको हम नहीं जानेंगे, तब तक हम इस सूत्र का अर्थ नहीं कर पाएँगे। समवाय संबंध के विचार में तर्क संग्रह में कहा गया, नित्य संबंध समवाय अयुत सिद्ध वृत्ति। अयुत सिद्ध वृत्ति में अयुत सिद्धि का अर्थ क्या है? ययोः द्वयोः मध्ये एकम अविनश्यत अवस्थम अपराश्रितम एव अवतिष्ठते तौ अयुत सिद्धौ। तो संबंध तो दिष्ट होता है, दो में रहता है तो ययोः द्वयोः मध्य, दुन उन दोनों के मध्य में एक ऐसा होना चाहिए जो अविनश्यत, जिसका नाश नहीं होना है, और अवस्थम, जो वहाँ पर स्थित है, अपराश्रितम, किसी में आश्रित नहीं है, ऐसा रहे। जैसे प्रयोग के आधार पर एक चर्चा होती है, जैसे सभी पदार्थ कालिक संबंध से काल में रहते हैं, अपने अधिकरण के द्वारा माध्यम से, उसी तरह से जैसे घटत्व जो है, काल में कालिक संबंध से है। कैसे है वो? घटावच्छेदेन है, न तो पटावच्छेदेन। और यहाँ जो काल अधिकरण है, उसका आधेय कौन है? घटत्व। और घट अवच्छेदक है। इस प्रकार घटत्वनिष्ठ जो काल निष्ठा अधिकरणता है, तन्निरूपित जो आधेयता है, वो सामान्य रूप से सभी घटों में स्थित है। अतः घटत्व और घट ये परस्पर में अयुत सिद्ध होते हैं। इसी तरह से अवयव अवयवी, जाति व्यक्ति आदि को भी समझना चाहिए। तो ये अयुत सिद्धि का तात्पर्य है और जहाँ पर अयुत सिद्धि में रहेगा, वहीं पर समवाय संबंध होगा। यहाँ पर जो उदाहरण दिए हुए हैं, चर्मणि द्वीपिनम हंति, दंतयोर हंति कुंजरम, केशेषु चमरीम हंति, सीमनि पुष्कल को हता। अब यहाँ निमित्त है चर्म, दंत, केश और सीमनी। अब इन स्थलों में समवाय संबंध किससे होगा? जैसे चर्म द्वीपी है, दंत कुंजर है, केश चमरी है, सीमनि पुष्कलक है। इनमें किसका समवाय संबंध होगा? सामान्य रूप से देखने में ऐसा लगता है कि चर्म और द्वीपी, इनमें भी समवाय संबंध होना चाहिए, क्योंकि चर्म अवयव हो गया उस द्वीपी का। दंत भी अवयव है कुंजर का तो उसमें भी समवाय संबंध होना चाहिए। केश और चमरी का उसमें भी आपस में समवाय संबंध होना चाहिए। सीमनी और पुष्कलक मृग का तो आपस में समवाय संबंध के सर्वत्र अवयवी भाव संबंध है। तो कहाँ कौन सा संबंध होगा, कैसे बनेगा, कैसे इसका ज्ञान किया जाए? और मूल में कहा गया है कि संबंध संयोग समवायात्मक। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर एक का समवाय है, किसी का और अन्य का जो है वो संयोग संबंध हो सकता है। तो देखिए, यहाँ पर द्वीपी का और चर्म का समवाय संबंध है, क्योंकि बिना चर्म के द्वीप नहीं रह सकता है और द्वीपी के बिना चर्म की भी सत्ता नहीं है, इसलिए दोनों में अवयव विभाव संबंध होने से अयुत सिद्ध है। और कुंजर और जो दंत हैं, इनका भी समवाय संबंध दिखाई पड़ता है। और चमरी और मृग विशेष यह है, इसे सीमनी पुष्कल को हता यहाँ पर कहते हैं। तो इनका समवाय संबंध इनका भी दिखाई पड़ता है। तो क्या सबका केवल समवाय संबंध ही है? इस पर स्थिति यह है कि द्वीप और चर्म का समवाय संबंध तो है, किंतु यहाँ पर दंत और कुंजर जो है, इनका समवाय संबंध नहीं है, क्योंकि दांतों के गिर जाने से भी कुंजर कोई विशेष नहीं बिगड़ता है। तो इसलिए यहाँ पर अयुत सिद्ध न होकर के युत सिद्ध है। अर्थात जिन दोनों में किसी एक के बिना दोनों की सत्ता समाप्त हो सकती है, वहीं पर अयुत सिद्धि का स्वरूप बनेगा। जैसे अगर जाति व्यक्ति है तो व्यक्ति खत्म हो जाए तो तदनिरूपिता जाति भी वहाँ पर उपस्थित नहीं रहेगी।
और जाति के न रहने पर वो व्यक्ति का भी स्वरूप नहीं रहेगा। इस तरह से अवयव का स्वरूप और अवयवी का स्वरूप दोनों का है। तो किंतु दांतों के हट जाने से भी भले अवयव हैं वो, अवयव हो सकते हैं, किंतु अयुत सिद्ध अवयव नहीं है, युत सिद्ध है। पृथक होने पर भी उनकी सिद्धि बन सकती है। तो जिनके पृथक होने पर सिद्धि बने, वो युत सिद्धि। और जिनके पृथक होने पर सिद्धि न बने, वो अयुत सिद्धि एक सामान्य भाषा में इसको कह सकते हैं, विशेष शास्त्रीय भाषा को न लें। तो चर्म और दीप में आयुध सिद्धि है, इसलिए समवाय संबंध वहाँ होगा। किंतु दंत और कुंजर में अयुत सिद्धि स्थिति नहीं है, युद्ध सिद्धि उनकी है, इसलिए यहाँ पर संयोग संबंध होगा। इसी तरह से केश और चमड़ी का है, केश के कर्तन होने पर भी चमड़ी का वहाँ पर जो है स्थित्य भाव नहीं होता, स्थिति उसकी रहती है, इसलिए यहाँ पर भी युत सिद्धि का स्वरूप है, इसलिए यहाँ पर भी संयोग संबंध होगा। इसी प्रकार जो है पुष्कल और गंध मृग है, तो यहाँ सीमनि पुष्कलक हतः, तो पुष्कलक और सीमन है, तो यहाँ सीमा अंडकोश और पुष्कलक मृग है, तो यहाँ पर जो है पुष्कलक जो है वो कर्म है और सीमनी जो सीमन है यहाँ पर निमित्त है। यहाँ पर भी गंधमृग और सीमन का परस्पर में अविभाव संबंध होने से यह भी समवाय संबंध है। तो दो जगह समवाय संबंध है और दो स्थलों में यहाँ संयोग संबंध है। चर्म और द्वीप में, सीमनी और पुष्कलक में, में गंधमृग में यहाँ जो है वो समवाय संबंध है। दंत और कुंजर में, केश और चमड़ी में यहाँ पर संयोग संबंध है। इस कारण से इन स्थलों में संयोग संबंध से निमित्त बन रहे हैं और समवाय संबंध। तो समवाय संबंध से निमित्त कहाँ हो रहा है? चर्म निमित्त बन रहा है समवाय संबंध से, और सीम निमित्त बन रहा है समवाय संबंध से। दंत बन रहा है संयोग संबंध से और केश बन रहा है समवाय संबंध से। इसलिए निमित्तात कर्मयोगी सूत्र के द्वारा निमित्तवाची जो चर्म है, दंत है, केश है, सीमन शब्द है, यहाँ पर सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है निमित्तात कर्म सूत्र के द्वारा, जिससे यहाँ पर चर्मणि द्वीपिनम हंति दंत्योर हंति कुंजरम, केशेषु चमरी हंति सीमन पुष्कल को हता, ये सभी प्रयोग सिद्ध होते हैं। वस्तुतः यहाँ पर हेतु सूत्र से तृतीया प्राप्त रहती है, क्योंकि यहाँ पर हेतु निमित्त और हेतु एक ही निमित्त निमित्त और हेतु दोनों का एक ही स्वरूप है। तो हेतु सूत्र से यहाँ तृतीया प्राप्त थी, उस तृतीया को बांधने के लिए ये यहाँ पर इस वार्तिक का उपयोग हुआ है। तन निवारणार्थम तृतीय हेतु तृतीयात्र प्राप्त तन निवारणार्थम इदम वार्तिकम, ये वार्तिक है। सीमा अंडकोश पुष्कल का गंध मृग। अब योग विशेष किम लिखा इन्होंने? योग विशेष का मतलब यहाँ पर संयोग और समवायात्मक संबंध ही होना चाहिए, ऐसा क्यों कहा? तो वेतनेन धान्यम लुनाति, तो वेतनेन धान्यम लुनाति में यहाँ जो है क्या स्थिति है कि यहाँ तो न तो समवाय संबंध है और न संयोग संबंध है, इसलिए यहाँ योग विशेष न होने के कारण यहाँ पर सप्तमी विभक्ति नहीं हुई, अपितु हेतु सूत्र से तृतीया हुई है, तो वेतन धान्यम लुनाति यह प्रयोग बना है। अगला सूत्र आपका है यस्य च भावेन भावलक्षणम। तो यस्य च भावेन भावलक्षणम, इसकी वृत्ति उन्होंने किया यस्य क्रियया क्रियांतरम लक्ष्यते ततः सप्तमी स्यात्। अब इसका तात्पर्य क्या हुआ कि यस्य क्रियया क्रियांतरम लक्ष्यते ततः सप्तमी स्यात्, इसका हम क्या अर्थ हमें करना चाहिए? तो इसका तात्पर्य यह है कि जिसकी क्रिया से अन्य क्रिया परिलक्षित हो रही हो उस प्रातिपदिक से सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है। जैसे यहाँ पर गोनिष्ठ जो दोहन क्रिया है उस क्रिया से देवदत्तादि कर्तृक गमन क्रिया परिलक्षित हो रही है। तो यस्य क्रिया यन्निष्ठ क्रिया गोनिष्ठ क्रिया क्रियांतरम अन्य क्रिया देवदत्तादिनिष्ठा क्रिया लक्ष्यते ततः गो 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 सम, गो शब्दात, अर्थात यस्य क्रिया क्रियांतर लक्ष्यते, यस्य तो तत्र क्रियांतर लक्षक क्रियाधिकरणात् तो क्रियांतर गमन क्रिया उसका लक्षक क्रिया कौन है? दुह्यमान क्रिया। उस क्रिया का आधार कौन है? गो। तो गो शब्द से यहाँ पर सप्तमी व्यक्ति हुआ। इसी तरह से अन्य शब्दों का भी जानना चाहिए। अर्थात यनिष्ठ क्रिया क्रियांतरम लक्ष्यते तो पूर्व क्रिया यह आधार तस्य सप्तमी स्यात्, तत्र सप्तमी स्यात्। यहाँ पर दो क्रिया है, दुह्यमान क्रिया, अर्थात दोहन क्रिया और गमन क्रिया। गमन क्रिया देवदत्तादि कर्तिका है और दोहन क्रिया गो में हो रही है तो उस क्रिया का आधार गो हो रहा है। इसलिए प्रातिपदिक गो से यहाँ पर सप्तमी व्यक्ति का नियमन होता है और चूँकि यहाँ पर उसका विशेषण है दुह्यमान तो यल्लिंगकम यद विभक्तिकम यद वचनकम विशेष्यम तल्लिंगकम तद्वचनकम तद विभक्तिकम विशेषणम। इस नियम के आधार पर गोशु जो यहाँ पर विशेष है, उसका विशेषण जो दुह्यमान है, उससे भी यहाँ पर सप्तमी व्यक्ति का नियमन होगा और दोनों का नियम गोशु दुह्यमान गता। अगला एक वार्तिक है, अर्हाणाम कर्तृत्व अनर्हाणाम अकर्तृत्व तद्वैपरीत्य अर्ह का अर्थ होता है योग्य, अनर्ह का अर्थ होता है अयोग्य। तो योग्य का कर्तृत्व होना चाहिए, अयोग्य का अकर्तृत्व होना चाहिए। तो यहाँ पर तीन स्थिति है। अर्हाणाम कर्तृत्व तत्र अर्हवाचकात् प्रातिपदिकात् सप्तमी भवति। अनर्हाणाम अकर्तृत्वे तत्र अनर्हवाचकात् प्रातिपदिकात् सप्तमी भवति। तद वैपरीत्य अर्थात अनर्हाणाम कर्तृत्वे नहीं, अनर्हाणाम तत्र अकर्तृत्वे, अर्हाणाम अकर्तृत्वे। दोनों स्थिति है, दोनों के यहाँ पर जो है स्थिति है, उसका उदाहरण आपके सामने उपस्थित हो रहा है। प्रयोग है, सत्सु तरत्सु असंत आस्ते।
आसते। तो यहाँ अर्ह है सज्जन, सज्जनों को तरना चाहिए और असज्जनों को रहना चाहिए। तो अर्हाणाम कर्तृत्व में यहाँ अर्हवाचक शब्द है सत, और यहाँ सत्य प्रत्यांत उसका विशेषण तरण है। तो इसलिए दोनों से यहाँ पर सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है। अनर्ह है असत और उनका विशेषण यहाँ तिष्ठत, इसलिए असत्सु तिष्ठत्सु में यहाँ जो अनर्ह है असत, तदवाचक जो शब्द असत है उससे यहाँ पर सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है, तद विशेषण से भी होता है। और तद वैपरीत्य में यहाँ पर सत्सु तिष्ठत्सु, क्योंकि सज्जनों को तरना चाहिए, उनको स्थित नहीं होना चाहिए, तो ये वैपरीत्य है। इसलिए वैपरीत्य अर्थात अर्हाणाम अकर्तृत्व और अनर्हाणाम कर्तृत्व स्थिति है। तो अर्हाणाम अकर्तृत्व में यहाँ पर अर्ह है सत, उनका अकर्तृत्व हो रहा है, इसलिए तदवाचक जो सत शब्द है, तद विशेषण जो तिष्ठ शब्द है, दोनों से सप्तमी विभक्ति का नियमन होने से सत्सु तिष्ठसु असंतः तरंती। और अनर्हा अनर्हाणाम कर्तृत्व अर्हाणाम अकर्तृत्व का उदाहरण हो गया, असत्सु तरस्सु संतः तिष्ठन्ति। तो इस तरह से इन का तीन स्वरूप उपस्थित होते हैं। तीन के चूंकि असत और उनको दोनों को विपरीत करके तो चार स्वरूप, अर्हाणाम कर्तृत्व अनर्हाणाम अकर्तृत्व के दो उदाहरण हुए। सत्सु तरसु असंत आसते, असत्सु तिष्ठसु संतः तरंति। और तद वैपरीत्य, तद वैपरीत्य का मतलब हो गया अर्हाणाम अकर्तृत्व और अनर्हाणाम कर्तृत्व। तो अर्हाणाम अकर्तृत्व का उदाहरण होगा सत्सु तिष्ठतु असंत तरंति, और अनर्हाणाम कर्तृत्व का उदाहरण होगा असत्सु तरसु संतः तिष्ठन्ति। तो इस तरह से ये होगा। आप लोगों ने सत्य सप्तमी का जो स्वरूप आपने सुना है और कई व्याख्यान में सत्य सप्तमी का प्रश्न भी हो जाता है, सत्य सप्तमी का विधान किस सूत्र से होना चाहिए, तो उसके लिए भी यस्य च भावेन भाव लक्षण सूत्र ही माना जाता है। अगला सूत्र है आपका षष्ठी चानादरे अनादराधिक्ये भाव लक्षणे षष्ठी सप्तम्यौ स्तः। ये भी जो पूर्व सूत्र आपके सामने उपस्थित हुआ है वार्तिक, जो है, और वो है आपका अरहाणाम कर्तृत्व अरहाम कृतत्व विपरीत्य उसके पहले यस्य भावेन भाव लक्षणम। तदवत यहाँ पर भी षष्ठी चानादरे ये सूत्र है। ये कहता है कि अनादराधिक्य, अर्थात षष्ठी चानादरे सूत्र में भी यस्य यस्य च भावेन भाव लक्षणम, ये सूत्र के अंश यहाँ उपस्थित होते हैं। तो अनादराधिक्य, अनादरे माने अनादराधिक्य, भाव लक्षणे, यहाँ पर भाव भाव माने क्रिया क्रिया परिलक्षित हो रही हो। तो षष्ठी सप्तमी अवस्था, वहाँ पर षष्ठी और सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है, दोनों का। जैसे यहाँ पर रुदन क्रिया से परिव्रजन क्रिया परिलक्षित हो रहा है, यस्य क्रिया क्रियांतरम लक्ष्यते तो यहाँ पर भी जो है रुदन क्रिया क्रियांतरम प्रवजन क्रिया परिलक्ष्यते। कदा अनादराधिक्य, जहाँ अनादर का आधिक्य है वहाँ, उस स्थल में। तो वहाँ जो भाव लक्षक क्रिया है, क्रिया लक्षक क्रिया है, उससे यहाँ षष्ठी विभक्ति, ओ, सप्तमी और षष्ठी विभक्ति दोनों का नियमन होगा। जैसे रोदनक क्रिया से प्रवजनक क्रिया परिलक्षित हो रही है तो रोदनक क्रियावाचक शब्द जो रुदत है सत्र प्रत्ययांत, उससे यहाँ पर सप्तमी और षष्ठी दोनों का नियमन होता है। तो षष्ठी विभक्ति का नियमन होने से रुदता, सप्तमी विभक्ति का नियमन होने से रुदत, ये दोनों है। इसका अर्थ इन्होंने रुदंतम पुत्रादिकम अनादृत संन्यस्तवान। यहाँ अनादराधिक्य है कि रोते हुए भी पुत्रादि को छोड़ करके और संन्यास ग्रहण करता है। तो इस तरह से इस सूत्र से यहाँ पर सप्तमी और षष्ठी दोनों व्यक्ति का नियमन हो रहा है। इस, ये भी जो सूत्र हैं, ये उपपद विभक्ति के उदाहरण माने जाते हैं। अगला सूत्र आपका है, स्वामी स्वराधिपति दायाद साक्षी प्रतिभू प्रसूतश्च। अभी देखिए आपके सामने ये जो दो सूत्र उपस्थित हुए हैं, एक सूत्र आपका यस्य भावेन भाव लक्षण दूसरा षष्ठी चादना चा नाधरे। इन दोनों सूत्रों से क्रिया विशेष क्रियांतर का जहाँ परिलक्षण हो रहा है, उनके ये दो उदाहरण बनते हैं। और इसके पहले जो निमित्तात कर्म योग है, वहाँ पर वो निमित्त को लेकर के उसका विचार हुआ था, भिन्न स्थिति। इनको हम सामान्य रूप से उपद व्यक्ति के अंतर्गत रखते हैं, किंतु फिर भी ऐसा लगता है कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में उसका निमित्त, यहाँ पर जैसे यश निमित्तात कर्म योग का जो स्वरूप है तो यहाँ पर भी जिस क्रिया से क्रियांतर परिलक्षित हो रही है तो लक्षक जो क्रिया है, वो कहीं ना कहीं निमित्त रूप में उपस्थित होती है। इसलिए वो भी निमित्त का स्वरूप किसी न रूप से बनता है, परिलक्षक क्रिया का, जिसे तत्वाचक शब्द से वहाँ पर सप्तमी व्यक्ति का नियमन हो रहा है। ये जो सूत्र आपके सामने उपस्थित है, सोमेश्वराधिपति दयाद साक्ष्य पृथ्वी प्रसूत ये पूर्ण रूपेण उपपद व्यक्ति का स्वरूप है, इसलिए लिखा एत ही सप्तभिर योगे षष्ठी सप्तमी अवस्था। इन सातों के योग में सप्तमी का अधिकार चल रहा है सप्तम अधिकरण च, और षष्ठी चानाद्र से षष्ठी विभक्ति का, षष्ठी शब्द का यहाँ अनुवृत्ति हो रही है, इसलिए एत ही सप्तभिर योगे। सप्त कौन है? स्वामी, ईश्वर, अधिपति और दायाद सक, साक्षी, प्रतिभु और प्रसूत। ये सात है। इन सातों के योग में विद्यमान जो भी प्रातिपदिक होगा, उससे ये दोनों विभक्तियाँ होती हैं। जैसे गवाम गोशुवा स्वामी, गवाम गोशुवा प्रसूता आदि शब्दों का आप उल्लेख कर सकते हैं। तो षष्ठ्याम एवं प्राप्तायाम पाक्षिक सप्तम्यर्थम वचनम। यद्यपि यहाँ वस्तुता षष्ठी ही प्राप्त थी। गवाम प्रसूत। गवाम स्वामी ऐसा होना चाहिए था, क्योंकि यहाँ पर स्व स्वामी भाव संबंध, जन जनक भाव संबंध आदि संबंध है। तो संबंध विशेष की विवक्षा होने से षष्ठी होना चाहिए, षष्ठी शेष सूत्र से। किंतु सप्तमी के विधान करने के लिए, पाक्षिक सप्तमी विधान करने, क्योंकि यहाँ पर अन्य तरह जो है जो है यहाँ, यद्यपि यहाँ इस तरह का उल्लेख नहीं है कि विकल्प से सूत्र का विधान होता है। तो षष्ठ्याम एवं प्राप्तायाम पाक्षिक सप्तम्यर्थम वचनम ये कह रहे हैं, पक्ष में सप्तम्यंत करने के लिए, सप्तमी व्यक्ति का नियमन करने के लिए इस सूत्र को यहाँ लिखा गया। तो ये प्रश्न उठता है कि ये पाक्षिक स्वरूप कहाँ से उपस्थित होता है? आपने कहा कि पाक्षिक विधान करने के लिए। तो पाक्षिक विधान कैसे बनेगा? तो पाक्षिक विधान ये होगा कि जब दोनों विभक्तियाँ प्राप्त होंगी तो दोनों विभक्तियाँ प्राप्त होने पर वा या विभाषा या अन्यतरस्याम इत्यादि का उल्लेख न होने पर भी वहाँ पर दोनों का पर्यायता प्राप्ति होती है तो पर्यायता प्राप्ति ही यहाँ पर यह विभाषा का स्वरूप बनता है। इसीलिए लिखा षष्ठ्याम प्राप्तायाम पाक्षिक सप्तम्यर्थ वचनम।
तो गवाम गोशुवा स्वामी, गवाम गोशुवा प्रसूता, गवाम गोशुवा अधिपति ही दायादः, साक्षी, प्रतिभु, प्रसूत इत्यादि सबका ये उल्लेख होता है और इनका सबका यहाँ पर गोश शब्द से षष्ठी और सप्तमी दोनों व्यक्तियों का नियमन हुआ है। इसी तरह से दूसरा सूत्र है, आयुक्त कुशलाभ्याम चा सेवायाम, आभ्याम योगे षष्ठी सप्तम्य तात्पर्य अर्थ। है तो तात्पर्य अर्थ में आयुक्त शब्द और कुशल शब्द है, इनके योग में विद्यमान जो शब्द है, जो प्रातिपदिक है, उससे भी यहाँ पर षष्ठी व्यक्ति का और सप्तमी व्यक्ति का दोनों का नियमन होता है। आयुक्ता कुशलोवा हरिपूजने हरिपूजन सेवा तो आसेवा का तात्पर्य क्या होता है? माने पूर्ण रूप से आसमंतात सेवा इति आसेवा, अर्थात सर्वथा संलग्नता होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर आयुक्ता कुशल हरिपूजने हरिपूजन से वह तो आयुक्त अर्थात हरिपूजने रतः कुशल तस्मिन निपुण, ये तो निपुणत्व है, कुशलत्व है, वो पूर्णतया वहाँ पर विद्यमान है। यहाँ आयुक्तो गौह शकटे में जो आ है, वो ईशत अर्थ में है। तो ईशत युक्ता गौह शकटे तो यहाँ आ सेवा नहीं, पूर्ण सेवा नहीं है, समन्ता सेवा नहीं है, अभी तो अल्पकालिक सेवा है। तो इस कारण से यहाँ आयुक्ता के योग में विद्यमान जो शकट है, उस शकट में यहाँ सप्तमी विभक्ति तो होती है, षष्ठी यहाँ पर नहीं होती तो आयुक्ता गौह शकटे। इस तरह से इस पर सप्तमी का विचार आज हुआ। आज हम, आज इसके जो हमारा ये ज्ञान सत्र चल रहा है, उसका आज यहीं पर पूर्णता प्रदान करते हैं। और कल अष्टमी होने से अवकाश है, उसके अनंतर पुनः इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। बीच में व्यवधान हुआ नेटवर्क के कारण। तो आज सबको धन्यवाद ज्ञापित करते हुए आज के सत्र को यहीं पर पूर्ण कर रहे हैं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय तु संस्कृतम, जय तु भारत।